नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं HindiMindBytes और मैं हूं आपकी होस्ट अनिका ठाकुर। आज हम आपको एक बेहद दिलचस्प और सोचने पर मजबूर कर देने वाली किताब The Psychopath Test का सारांश सुनाने जा रहे हैं, जिसे लिखा है जाने माने लेखक और पत्रकार Jon Ronson ने। ये किताब आपको दुनिया के सबसे रहस्यमय और पेचीदा इंसानों के दिमाग में झांकने का मौका देती है। अगर आप भी मानव मनोविज्ञान, समाज में छिपे खतरनाक लोगों और उनके साथ जुड़े रहस्यों के बारे में जानने में रुचि रखते हैं तो ये सारांश आपके लिए है। लेखक परिचय और किताब सुनने का महत्व। Jon Ronson एक प्रसिद्ध लेखक और पत्रकार हैं जिनकी लेखन शैली बेहद आकर्षक और विचारशील होती है। उनके द्वारा लिखी गई इस किताब में वह हमें एक ऐसी दुनिया से रूबरू कराते हैं जो हमारे आसपास होते हुए भी हमें दिखाई नहीं देती। ये किताब सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं है, बल्कि ये आपको उस समाज के बारे में जागरूक करती है जिसमें हम जी रहे हैं। इसीलिए अगर आप खुद को और इस दुनिया को बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं तो इस किताब का सारांश जरूर सुनें। किताब किसके लिए है और सुनने का सही समय। ये किताब उन सभी लोगों के लिए है जो मानव व्यवहार, मानसिक स्वास्थ्य और समाज में छिपी खतरनाक सच्चाइयों को जानना चाहते हैं। इसे आप सुबह की सैर करते समय, काम के दौरान ब्रेक लेते हुए या फिर रात को सोने से पहले सुन सकते हैं। ये सारांश आपको न सिर्फ मनोरंजन देगा बल्कि सोचने के लिए बहुत कुछ भी देगा, जिससे आप अपने जीवन को एक नई दिशा में ले जा सकें। किताब का सारांश। चलिए अब बिना देरी किए शुरू करते हैं इस किताब का सारांश। The Psychopath Test एक मनोवैज्ञानिक यात्रा है जिसमें Jon Ronson हमें उन लोगों की दुनिया में ले जाते हैं जिन्हें समाज psychopath कहता है। अध्याय एक, the missing part of the puzzle revealed. इस अध्याय की शुरुआत एक रहस्यमयी कहानी से होती है जो आपको तुरंत अपनी ओर खींच लेती है। Jon Ronson को एक अजीब और कंफ्यूजिंग सी किताब मिलती है जो दुनिया भर के कुछ बहुत ही प्रभावशाली लोगों को भेजी गई थी। ये किताब कोई आम किताब नहीं थी। इसके हर पेज पर कुछ अजीब और गरीब सिंबल्स और कोड्स थे, जैसे कोई क्रिप्टिक पजल हो जिसे समझना मुश्किल था। रॉनसन को यह किताब मिली एक अमेरिकी न्यूरोसाइंटिस्ट के पास, जिसने उन्हें इसे सुलझाने के लिए कहा। अब एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट होने के नाते रॉनसन का क्यूरियोसिटी लेवल बहुत हाई हो गया। वो इस रहस्यमयी किताब के पीछे की सच्चाई जानने के लिए निकल पड़े। इस दौरान रॉनसन ने कई लोगों से मुलाकात की, जिनमें से एक थे एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक जो इस किताब को लेकर बहुत उत्सुक थे। वो मानते थे कि ये किताब दुनिया के बड़े-बड़े कॉन्स्पिरेसी थ्योरी से जुड़ी हो सकती है। लेकिन जैसे-जैसे रॉनसन इस पजल को सुलझाने की कोशिश करते गए, उन्हें एहसास हुआ कि ये सिर्फ एक साधारण पजल नहीं है। यहाँ पर कहानी एक नए मोड़ पर आ जाती है। रॉनसन को पता चलता है कि ये किताब एक बड़े मेंटल हेल्थ इशू की ओर इशारा कर रही है, जिसे अब तक लोगों ने ठीक से समझा नहीं था। इस किताब ने रॉनसन को यह सोचने पर मजबूर किया कि क्या हमारे समाज में कुछ लोग ऐसे हैं जिनके दिमाग का एक हिस्सा मिसिंग है, जो उन्हें दूसरों से अलग बनाता है। रॉनसन ने इस पजल को सुलझाने के लिए दुनिया भर के साइकोलॉजिस्ट्स और न्यूरोसाइंटिस्ट से बात की और इसी दौरान उन्होंने एक टर्म के बारे में सुना, psychopathy, यानी ऐसे लोग जिनके अंदर एम्पैथी या दया की भावना कम होती है। ये लोग इंटेलिजेंट होते हैं, चार्मिंग होते हैं, लेकिन उनके अंदर भावनाओं की कमी होती है। यहीं से कहानी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग दिशा में बढ़ती है। इस अध्याय का मुख्य मकसद ये बताना है कि कैसे रॉनसन ने एक छोटी सी किताब से शुरुआत की और धीरे धीरे एक बहुत बड़े और गंभीर विषय पर पहुंच गए। इस अध्याय के जरिए हमें ये समझ में आता है कि हमारे समाज में कितने ही ऐसे लोग हैं जो देखने में नॉर्मल लगते हैं, लेकिन उनके अंदर कुछ ऐसा मिसिंग है जो उन्हें डेंजरस बना सकता है। तो इस पहले अध्याय में रॉनसन ने उस पजल के मिसिंग पार्ट को रिवील किया जो असल में हमारे समाज के एक बड़े इशू की ओर इशारा कर रहा था। ये चैप्टर हमें सोचने पर मजबूर कर देता है कि क्या हम अपने आसपास के लोगों को ठीक से समझ पा रहे हैं या फिर हम भी उस रहस्यमयी पजल का हिस्सा हैं जिसे सॉल्व करने की जरूरत है। अध्याय दो, the man who faked madness. इस अध्याय की कहानी एक ऐसे व्यक्ति के इर्द गिर्द घूमती है जिसने अपनी जिंदगी में एक बेहद अजीब और गरीब और चौंकाने वाला काम किया। उसने पागलपन का नाटक किया। ये व्यक्ति है टॉनी टोनी, जिसने अपने अपराध से बचने के लिए खुद को मानसिक रूप से बीमार साबित करने की कोशिश की। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती, बल्कि यहीं से इसकी असली शुरुआत होती है। टॉनी ने एक हिंसक अपराध किया था और उसे जेल भेजे जाने का डर था। उसने सोचा कि अगर वह पागल होने का नाटक करेगा तो उसे जेल की सख्त सजा से बचने का मौका मिल सकता है। उसने एक डिटेल्ड प्लान बनाया और खुद को पागल साबित करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की। टॉनी ने ऐसा व्यवहार करना शुरू कर दिया जैसे वह पूरी तरह से मानसिक रूप से अस्थिर हो। उसने अजीब अजीब बातें कहना शुरू कर दिया, बिना किसी वजह के हंसना और रोना शुरू कर दिया और डॉक्टरों को यकीन दिलाने की कोशिश की कि वह सच में पागल है। टॉनी के नाटक ने काम किया और उसे जेल के बजाय एक सुरक्षित मानसिक अस्पताल में भेज दिया गया। लेकिन यहीं से कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट आता है। टॉनी का नाटक उसकी उम्मीद से ज्यादा सक्सेसफुल हो गया। मानसिक अस्पताल में डॉक्टरों ने उसे एक गंभीर मानसिक रोगी मान लिया और उसे वहां लंबे समय तक रहने के लिए मजबूर कर दिया गया। टॉनी ने अपने डॉक्टरों को समझाने की कोशिश की कि वह पागल नहीं है, बल्कि उसने सिर्फ नाटक किया था। लेकिन अब कोई उसकी बात मानने को तैयार नहीं था। उसके बार बार कहने पर भी कि वह ठीक है, डॉक्टरों ने इसे उसकी मानसिक स्थिति समझाने की कोशिश की कि वह पागल नहीं है, बल्कि उसने सिर्फ नाटक किया था। लेकिन अब कोई उसकी बात मानने को तैयार नहीं था। उसके बार बार कहने पर भी कि वह ठीक है, डॉक्टरों ने इसे उसकी मानसिक स्थिति का हिस्सा मान लिया। इस तरह टॉनी खुद के ही जाल में फंस गया। इस अध्याय में Jon Ronson ने इस घटना के जरिए एक बहुत बड़ा सवाल उठाया, हमारी मानसिक स्वास्थ्य प्रणाली कितनी सही और सटीक है? क्या हम सही मायने में लोगों की मानसिक स्थिति को समझ पाते हैं या फिर हम उनके बाहरी व्यवहार को देखकर गलत फैसले कर लेते हैं? टॉनी की कहानी हमें ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि हमारी सामाजिक और न्यायिक प्रणाली में कितनी खामियां हो सकती हैं। यह अध्याय दिखाता है कि कैसे एक व्यक्ति जो सिर्फ एक छोटी सी सजा से बचने की कोशिश कर रहा था, अंत में एक ऐसे मानसिक रोगी के रूप में फंस गया जो वह कभी था ही नहीं। रॉनसन ने इस अध्याय के जरिए यह बताने की कोशिश की है कि मेंटल हेल्थ की जांच करना कितना मुश्किल और जटिल काम है। टॉनी की कहानी उन सभी लोगों के लिए एक चेतावनी है जो ये सोचते हैं कि मानसिक रोगियों का आकलन करना आसान है। इस अध्याय का अंत एक सवाल के साथ होता है, क्या टॉनी सच में पागल हो गया था या वह सिर्फ एक सिस्टम का शिकार हुआ था जो उसे समझने में नाकाम रहा? यह कहानी हमें मानसिक स्वास्थ्य और न्याय के बीच की बारीकियों को समझने के लिए मजबूर करती है। अध्याय तीन, psychopaths dream in black and white. इस अध्याय की शुरुआत एक गहरे और चौंकाने वाले तथ्य से होती है। साइकोपैथ्स का सपना देखना आम इंसानों से बिल्कुल अलग होता है। जहां हम में से अधिकतर लोग सपनों में रंग देखते हैं, वहीं साइकोपैथ्स के सपने काले और सफेद होते हैं। ये बात सुनने में जितनी अजीब लगती है, उतनी ही ये हमें उनके मनोविज्ञान को समझने में मदद करती है। Jon Ronson ने इस अध्याय में कई प्रसिद्ध साइकोपैथ्स से मुलाकात की, जिनमें से एक था एक कुख्यात अपराधी जो मानसिक रूप से अस्थिर था, लेकिन बेहद चालाक और इंटेलिजेंट भी। इस अपराधी ने रॉनसन को बताया कि उसके सपने हमेशा काले और सफेद होते हैं। वह सपनों में किसी तरह की भावना या रंग का अनुभव नहीं कर पाता था। यहाँ से रॉनसन ने एक नई दिशा में सोचना शुरू किया। क्या रंग और भावनाएं हमारे मानसिक स्वास्थ्य के बारे में कुछ बताती हैं? क्या किसी इंसान के सपने उसके व्यक्तित्व और मानसिकता का सही चित्रण कर सकते हैं? रॉनसन ने इस विषय को और गहराई से समझने के लिए कई मनोवैज्ञानिकों से बात की। उन्होंने पाया कि साइकोपैथ्स का इमोशनल स्पेक्ट्रम बहुत सीमित होता है। उनके दिमाग में भावनाओं का वही रंग नहीं होता जो सामान्य लोगों के दिमाग में होता है। यही कारण है कि उनके सपने भी काले और सफेद होते हैं। उनके दिमाग में उन रंगों की कमी होती है जो भावनाओं को दर्शाते हैं। इस अध्याय में रॉनसन ने हमें यह समझाने की कोशिश की है कि साइकोपैथ्स की दुनिया हमारी दुनिया से कितनी अलग होती है। उनकी सोचने, महसूस करने और सपने देखने की क्षमता सामान्य लोगों से बिल्कुल अलग होती है। इसीलिए जब हम उनकी मानसिकता को समझने की कोशिश करते हैं तो हमें ये याद रखना चाहिए कि उनका दृष्टिकोण और उनकी सोचने की प्रक्रिया हमारी सोच से बिल्कुल अलग हो सकती है। इसके अलावा यह अध्याय हमें इस बात पर भी सोचने पर मजबूर करता है कि क्या सपने हमारी मानसिक स्थिति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हैं। अगर साइकोपैथ्स सपनों में रंग नहीं देख पाते तो क्या इसका मतलब यह है कि उनकी भावनाएं भी एकदम काली और सफेद होती हैं, बिना किसी गहराई या संवेदना के? रॉनसन ने इस अध्याय के माध्यम से psychopathy के उस पहलू को उजागर किया है जिसे आमतौर पर नजरअंदाज कर दिया जाता है। यह अध्याय हमें दिखाता है कि कैसे साइकोपैथ्स का दिमाग भावनाओं और रंगों से दूर होता है और कैसे उनकी दुनिया एकदम अलग और रहस्यमयी होती है। इस अध्याय का अंत इस सोच के साथ होता है कि क्या हम सपनों के माध्यम से किसी इंसान के मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर समझ सकते हैं और क्या यह समझ हमें उनके व्यवहार और व्यक्तित्व खोहे व्यक्तित्व को समझने में मदद कर सकती है। ये सवाल हमें इस अध्याय के अंत तक सोचने पर मजबूर करते हैं। अध्याय चार, The Psychopath Test. इस अध्याय में Jon Ronson हमें उस टेस्ट से परिचित कराते हैं जो यह निर्धारित करता है कि कोई व्यक्ति psychopath है या नहीं। इस टेस्ट को The Psychopath Test कहा जाता है और इसे विकसित किया था एक मशहूर कनाडाई मनोवैज्ञानिक डॉ डॉक्टर रॉबर्ट हरे रॉबर्ट हेर ने। इस टेस्ट का मकसद था यह जानना कि क्या किसी व्यक्ति में psychopathy के लक्षण मौजूद हैं और यदि हाँ तो वे कितने गंभीर हैं। The Psychopath Test एक चेकलिस्ट पर आधारित है जिसे हेरे psychopathy चेकलिस्ट या PCLR कहा जाता है। इसमें कुल 20 आइटम्स होते हैं जिनके आधार पर एक व्यक्ति को अंक दिए जाते हैं। हर आइटम एक विशेष प्रकार के व्यवहार या व्यक्तित्व के पहलू को दर्शाता है, जैसे कि चार्मिंग पर्सनालिटी, जो लोग बहुत आकर्षक और मोहक होते हैं लेकिन ये आकर्षण सतही होता है। लैक ऑफ एम्पैथी, दूसरों की भावनाओं के प्रति उदासीनता। पैथोलॉजिकल लाइंग, लगातार झूठ बोलना बिना किसी पछतावे के। मैनिपुलेटिव बिहेवियर, दूसरों को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करना। इंपल्सिविटी, बिना सोचे समझे फैसले लेना और काम करना। इन सभी आइटम्स पर व्यक्ति को शून्य से दो अंक दिए जाते हैं। शून्य का मतलब है कि उस व्यक्ति में वह लक्षण नहीं है, एक का मतलब है कि वह लक्षण कुछ हद तक मौजूद है और दो का मतलब है कि वह लक्षण बहुत स्पष्ट रूप से मौजूद है। अगर किसी व्यक्ति का कुल स्कोर तीस या उससे ऊपर होता है तो उसे psychopath माना जाता है। Jon Ronson ने इस अध्याय में इस टेस्ट की प्रभावशीलता और उसकी सीमाओं पर चर्चा की। उन्होंने बताया कि जब उन्होंने खुद यह टेस्ट किया तो उन्हें एहसास हुआ कि कई लोगों में psychopathy के कुछ लक्षण होते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वे सभी साइकोपैथ्स हैं। उन्होंने एक उदाहरण भी दिया जिसमें उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति का इंटरव्यू लिया जिसे इस टेस्ट के आधार पर psychopath माना गया था। उस व्यक्ति के पास एक सफल करियर था और समाज में उसकी एक अच्छी छवि थी, लेकिन PCLR पर उसका स्कोर बहुत ऊंचा आया था। इससे रॉनसन को यह सवाल उठाने का मौका मिला कि क्या यह टेस्ट वास्तव में किसी व्यक्ति की मानसिक स्थिति का सही मूल्यांकन कर सकता है या यह सिर्फ एक फ्रेमवर्क है जो किसी को एक लेबल दे सकता है। रॉनसन ने यह भी बताया कि The Psychopath Test का इस्तेमाल कई बार गलत तरीके से भी किया जा सकता है। कुछ लोग इसे किसी के व्यक्तित्व को पूरी तरह से समझने के बजाय सिर्फ एक टैग लगाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसका नतीजा ये होता है कि लोग उस व्यक्ति को एक खास नजरिए से देखने लगते हैं, चाहे वो असल में ऐसा हो या नहीं। इस अध्याय का मुख्य संदेश यह है कि भले ही The Psychopath Test एक उपयोगी उपकरण हो सकता है, लेकिन इसे बहुत सावधानी से और समझदारी से इस्तेमाल करने की जरूरत है। किसी के व्यक्तित्व और मानसिक स्थिति का आकलन सिर्फ अंकों के आधार पर नहीं किया जा सकता, बल्कि इसके लिए गहरे समझ की जरूरत होती है। रॉनसन ने इस अध्याय के अंत में हमें यह सोचने पर मजबूर किया कि क्या हम दूसरों को समझने में अक्सर गलतियां करते हैं और क्या इस तरह के टेस्ट हमारे पूर्वाग्रहों को और मजबूत कर सकते हैं। यह अध्याय हमें इस बात की चेतावनी देता है कि मानसिक स्वास्थ्य का आकलन कोई आसान काम नहीं है और इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए।
अध्याय पाँच, टोटो। इस अध्याय टोटो में Jon Ronson एक बेहद दिलचस्प और जटिल कहानी पेश करते हैं। यह कहानी एक ऐसे शख्स के बारे में है जो खुद को टोनी कहता है। ये वही टोनी है जिसे हमने पिछले अध्यायों में देखा था, जिसने खुद को psychopath साबित करने के लिए पागलपन का नाटक किया था। लेकिन इस अध्याय में रॉनसन टोनी के जीवन के कुछ और पहलुओं को उजागर करते हैं और हमें यह दिखाने की कोशिश करते हैं कि टोनी की कहानी कितनी जटिल और उलझी हुई है। टोनी की कहानी सिर्फ एक नाटक की नहीं है, बल्कि यह उस जाल की कहानी है जिसमें वह खुद फंस गया था। टोनी ने यह मान लिया था कि उसने सिस्टम को धोखा देकर एक बाडिडी जीत हासिल की है, लेकिन धीरे-धीरे उसे एहसास हुआ कि उसने खुद को एक ऐसे जाल में फंसा लिया है जहां से निकल पाना अब नामुमकिन है। इस अध्याय में Jon Ronson ने टोनी के जीवन के कई महत्वपूर्ण घटनाओं और उसके मानसिक स्वास्थ्य के उतार चढ़ावों पर रोशनी डाली। उन्होंने बताया कि कैसे टोनी ने अपनी असली पहचान और अपनी मानसिक स्थिति को छिपाने की कोशिश की, लेकिन अंततः वह खुद ही अपने नाटक का शिकार हो गया। रॉनसन ने इस अध्याय में टोनी के जीवन के उन क्षणों को भी उजागर किया जहां वह अपने ही झूठ से परेशान हो गया था। एक तरफ उसने खुद को एक मास्टरमाइंड के रूप में देखा जिसने सिस्टम को मात दे दी थी, लेकिन दूसरी तरफ उसे यह भी समझ में आने लगा था कि वह अब उस जाल से बाहर नहीं निकल सकता जिसे उसने खुद बनाया था। टोनी की स्थिति ने रॉनसन को यह सोचने पर मजबूर किया कि क्या psychopathy जैसी चीजें सच में किसी इंसान को पूरी तरह से बदल सकती हैं या फिर ये सब सिर्फ एक नाटक है जो लोग अपने फायदे के लिए करते हैं। टोनी के साथ बिताए गए समय ने रॉनसन को यह समझने में मदद की कि साइकोपैथ्स की दुनिया कितनी अलग होती है। उन्होंने यह भी देखा कि कैसे टोनी जैसे लोग अपनी मानसिक स्थिति का इस्तेमाल दूसरों को धोखा देने और उन्हें नियंत्रित करने के लिए करते हैं। इस अध्याय के जरिए रॉनसन ने यह दिखाने की कोशिश की है कि psychopathy का आकलन करना कितना मुश्किल है। टोनी की कहानी हमें यह सोचने पर मजबूर करती है कि क्या हम सच में किसी की मानसिक स्थिति को समझ सकते हैं या फिर हम सिर्फ उनके बाहरी व्यवहार को देखकर अंदाजा लगाते हैं। अध्याय टोटो का अंत एक गहरे विचार के साथ होता है। क्या सच में कोई इंसान पूरी तरह से बदल सकता है या फिर हम सब अपने भीतर किसी न किसी तरह के मनोवैज्ञानिक खेल खेल रहे होते हैं? इस अध्याय ने हमें यह समझने में मदद की कि टोनी जैसे लोग हमारी समझ से बहुत आगे होते हैं और उन्हें समझना आसान नहीं है। रॉनसन ने इस अध्याय के जरिए हमें यह सोचने पर मजबूर किया कि क्या हम सच में इंसानों को उनके व्यवहार और मानसिक स्थिति के आधार पर आंक सकते हैं या फिर हमें इससे भी गहरे जाकर उनकी असली पहचान को समझने की कोशिश करनी चाहिए। अध्याय छह, Night of the Living Dead. Night of the Living Dead अध्याय में Jon Ronson हमें एक अनोखी और अजीब घटना के बारे में बताते हैं जो उन्हें साइकोपैथ्स की दुनिया के और भी गहरे पहलुओं से रूबरू कराती है। इस अध्याय का नाम सुनकर लगता है कि यह किसी हॉरर फिल्म का नाम है और किसी हद तक यह सही भी है। इस अध्याय में रॉनसन ने ऐसे लोगों की कहानियां साझा की हैं जो भूतों की तरह अपनी ही दुनिया में जी रहे हैं, लेकिन ये भूत असली हैं। ये इंसान हैं जिनकी मानसिकता और सोचने का तरीका हमें डराने पर मजबूर कर देता है। इस अध्याय की शुरुआत एक और हॉस्पिटल विजिट से होती है, जहां रॉनसन ने कुछ और साइकोपैथ से मुलाकात की। यहां उनकी मुलाकात ऐसे मरीजों से होती है जो बेहद अजीब व्यवहार कर रहे होते हैं। वे दिखने में सामान्य लग सकते हैं, लेकिन उनके विचार और क्रियाएं इतनी विचित्र और असामान्य होती हैं कि वे बाकी लोगों को डरा देते हैं। इस अध्याय में रॉनसन ने इस बात पर जोर दिया है कि कैसे कुछ साइकोपैथ्स अपने व्यवहार को इतना अच्छी तरह छिपा लेते हैं कि उन्हें पहचानना मुश्किल हो जाता है। वे समाज में घुल मिल जाते हैं, लेकिन अंदर से वे एक अलग ही दुनिया में जी रहे होते हैं, एक ऐसी दुनिया जहां कोई भावना, नैतिकता या दया नहीं होती। रॉनसन ने यहाँ उन लोगों के बारे में भी चर्चा की है जो अपने अंदर के अंधेरे को दबाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आखिरकार वह अंधेरा बाहर आ ही जाता है। ऐसे लोग अक्सर अपने आसपास के लोगों को नुकसान पहुंचाने लगते हैं, चाहे वे मानसिक रूप से स्थिर हों या नहीं। इस अध्याय में एक और दिलचस्प बात यह है कि रॉनसन ने यहाँ कुछ ऐसे मामलों का भी जिक्र किया है जहां लोगों ने साइकोपैथ्स के साथ रहने का अनुभव किया है। उन्होंने बताया कि कैसे कुछ लोगों ने अपने जीवन में ऐसे व्यक्तियों को करीब से देखा जो देखने में बिल्कुल सामान्य थे, लेकिन उनके अंदर एक खतरनाक psychopathy छिपी हुई थी। यहाँ एक ऐसे केस का जिक्र है जहां एक व्यक्ति ने अपने पड़ोसी के असली व्यक्तित्व को तब जाना जब उसे कुछ चौंकाने वाली घटनाओं का सामना करना पड़ा। वह व्यक्ति जो दिखने में बेहद साधारण और मिलनसार था, असल में एक ठंडे दिमाग वाला psychopath निकला जो दूसरों की तकलीफ से खुश होता था। रॉनसन ने इस अध्याय में यह भी बताया कि कैसे साइकोपैथ्स अपनी पहचान को छिपाने में माहिर होते हैं। वे अपने अंदर की दया और भावनाओं को दबाकर रखते हैं और इसका असर उनके आसपास के लोगों पर बहुत गहरा पड़ता है। इस अध्याय में रॉनसन ने हमें यह दिखाने की कोशिश की है कि साइकोपैथ्स की पहचान करना कितना मुश्किल हो सकता है, खासकर जब वे अपने असली व्यक्तित्व को इतने अच्छे से छिपाते हैं। Night on of the living dead अध्याय का मुख्य संदेश यह है कि हमें सतर्क रहना चाहिए और उन संकेतों पर ध्यान देना चाहिए जो हमें किसी व्यक्ति के असली व्यक्तित्व के बारे में बता सकते हैं। भले ही वे संकेत बेहद सूक्ष्म हों, लेकिन वे हमें यह समझने में मदद कर सकते हैं कि कौन सच में psychopath हो सकता है। इस अध्याय ने हमें यह सिखाया कि साइकोपैथ्स हमारे आसपास हो सकते हैं और उनके साथ रहना कितना खतरनाक हो सकता है अगर हम उन्हें पहचानने में गलती कर बैठें। रॉनसन ने इस अध्याय के जरिए हमें एक बार फिर यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि साइकोपैथ्स की दुनिया कितनी जटिल और भयावह हो सकती है। अध्याय सात, the right sort of madness. इस अध्याय the right sort of madness में Jon Ronson हमें psychopathy की एक और परत के बारे में बताते हैं जो यह समझने में मदद करती है कि किस तरह से कुछ लोगों का पागलपन उन्हें सफलता और शक्ति दिला सकता है। इस अध्याय का फोकस उस किस्म के मानसिक विकार पर है जो समाज में सफल लोगों के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। रॉनसन ने इस अध्याय में एक दिलचस्प तर्क पेश किया। क्या psychopathy के कुछ लक्षण वास्तव में किसी व्यक्ति को सफल बनाने में मदद कर सकते हैं? क्या ऐसे लक्षण जिन्हें आमतौर पर मानसिक बीमारी माना जाता है, कुछ परिस्थितियों में फायदेमंद हो सकते हैं? इस अध्याय की शुरुआत एक ऐसे व्यक्ति से होती है जिसे समाज में एक सफल और प्रभावशाली व्यक्तित्व के रूप में जाना जाता है। इस व्यक्ति के पास एक शानदार करियर है और वह अपने क्षेत्र में एक लीडर के रूप में पहचाना जाता है। लेकिन जब रॉनसन ने इस व्यक्ति से बात की तो उसे यह एहसास हुआ कि उसके व्यक्तित्व में कई ऐसे लक्षण हैं जो आमतौर पर psychopathy से जुड़े होते हैं, जैसे कि उच्च आत्मसंयम, कमीशन के लिए झूठ बोलने की आदत और दूसरों की भावनाओं के प्रति अनदेखी। रॉनसन ने यहाँ यह भी बताया कि इस प्रकार का पागलपन कुछ मामलों में लोगों को समाज में एक बड़ा लाभ दे सकता है। उदाहरण के लिए, ऐसे लोग जो उच्च स्तर की प्रतिस्पर्धा और दबाव को अच्छी तरह से झेल सकते हैं, वे अक्सर बड़े पदों पर पहुंच जाते हैं। उनकी क्षमता यह साबित करती है कि वे संकट की स्थितियों में बेहतर निर्णय ले सकते हैं और यह उनकी सफलता का एक महत्वपूर्ण कारण हो सकता है। एक और उदाहरण रॉनसन ने इस अध्याय में पेश किया, जिसमें उन्होंने एक मशहूर सीईओ की कहानी साझा की। इस सीईओ ने अपने व्यवसाय में अपार सफलता हासिल की, लेकिन उसकी कई आदतें और व्यवहार psychopathy के लक्षणों से मेल खाते थे। उसके कर्मचारियों के साथ संबंध, उसकी ठंडी भावनाएं और उसका क्रूर निर्णय लेने का तरीका यह दर्शाता था कि उसने अपने पागलपन का सही तरह से उपयोग किया है। रॉनसन ने यह भी बताया कि यह psychopathy का एक सही प्रकार हो सकता है जिसे सामाजिक और पेशेवर परिस्थितियों में स्वीकार किया जाता है। इसका मतलब यह नहीं है कि सभी साइकोपैथ्स सफल होते हैं, बल्कि ये है कि कुछ लोगों का पागलपन उनकी सफलता में योगदान दे सकता है। इसके साथ ही रॉनसन ने यह भी चर्चा की कि इस तरह की मानसिकता का समाज पर प्रभाव कैसा हो सकता है। क्या समाज ऐसे लोगों की आदतों और लक्षणों को बढ़ावा देता है जो उसकी सफलता को सुनिश्चित करते हैं, चाहे वे कितने भी अजीब या असामान्य क्यों न हो। अध्याय का अंत इस विचार के साथ होता है कि psychopathy के लक्षण कुछ परिस्थितियों में फायदेमंद हो सकते हैं, लेकिन यह भी जरूरी है कि हम यह समझें कि इसका सही उपयोग कैसे किया जाए। इस अध्याय ने हमें यह सिखाया कि कभी-कभी पागलपन केवल एक मानसिक स्थिति नहीं होती, बल्कि यह समाज में सफलता पाने का एक महत्वपूर्ण कारक भी हो सकता है। The right sort of madness ने यह स्पष्ट किया कि psychopathy के लक्षण समाज में सफलता और शक्ति हासिल करने में मदद कर सकते हैं, लेकिन इसे समझने और सही तरीके से प्रबंधित करने की आवश्यकता है। रॉनसन ने इस अध्याय के जरिए हमें यह सोचने पर मजबूर किया कि क्या हम समाज में उन लोगों को अधिक महत्व देते हैं जो इस सही पागलपन का प्रदर्शन करते हैं, अध्याय आठ, डेविड शैलर का पागलपन। इस अध्याय डेविड शैलर का पागलपन में Jon Ronson हमें एक ऐसे व्यक्ति की कहानी सुनाते हैं जिनका जीवन और व्यवहार एक अनोखी और परेशान करने वाली मानसिक स्थिति का उदाहरण है। यह व्यक्ति है डेविड शैलर। डेविड शेलर एक पूर्व एम आई फाइव एजेंट जो एक हाई प्रोफाइल सार्वजनिक पागलपन का केस बन गया। डेविड शैलर की कहानी इस बात की एक स्पष्ट मिसाल है कि कैसे एक व्यक्ति की मानसिक स्थिति और उसकी सार्वजनिक छवि एक दूसरे के साथ मिलकर एक जटिल और रहस्यमय स्थिति पैदा कर सकते हैं। डेविड शैलर का बैकग्राउंड। डेविड शैलर एक पूर्व एम आई फाइव एजेंट था जो एक दिन अपने ही संगठन की खामियों को उजागर करने के लिए सार्वजनिक रूप से सामने आया। उसने दावा किया कि एम आई फाइव ने कुछ गंभीर खुफिया जानकारी को छिपाया और इसके परिणाम स्वरूप कई खतरनाक स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। इसके बाद डेविड शैलर का नाम मीडिया में प्रमुखता से आया और वह एक प्रमुख व्हिसल ब्लोअर बन गया। पागलपन की शुरुआत। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, डेविड शैलर की कहानी में और भी मोड़ आए। उसने सार्वजनिक किसी का सार्वजनिक रूप से अपने मानसिक स्वास्थ्य के बारे में बात करनी शुरू कर दी और दावा किया कि वह भविष्य देख सकता है और अज्ञात शक्तियों के संपर्क में है। इसने उसे एक विवादास्पद और असामान्य व्यक्तित्व बना दिया जिसने मीडिया का ध्यान खींचा और उसे एक प्रकार के पागलपन का प्रतीक बना दिया। रॉनसन का विश्लेषण। रॉनसन ने इस अध्याय में शैलर के मानसिक स्थिति के बारे में गहराई से विश्लेषण किया। उन्होंने बताया कि शैलर का पागलपन कैसे उसकी खुद की छवि और सार्वजनिक धारणा को प्रभावित कर रहा था। शैलर का मानना था कि एम आई फाइव और अन्य सुरक्षा एजेंसियां उसके खिलाफ साजिश कर रही हैं और इस विश्वास ने उसकी मानसिक स्थिति को और भी जटिल बना दिया। रॉनसन ने यह भी बताया कि कैसे शैलर के इस सार्वजनिक पागलपन ने उसे समाज में एक अलग पहचान दिलाई। उसकी असामान्य गतिविधियां और दावे उसे एक विवादित और चर्चा का विषय बना दिया जिसने उसकी असली समस्याओं को ढक दिया। सामाजिक प्रभाव। रॉनसन ने यह भी दिखाया कि शैलर की कहानी हमें यह समझने में मदद करती है कि कैसे एक व्यक्ति की मानसिक स्थिति समाज की नज़र में एक पागल व्यक्ति की छवि बना सकती है। शैलर का जीवन इस बात का उदाहरण है कि कैसे एक व्यक्ति की मानसिक स्थिति को समाज और मीडिया द्वारा एक विशेष तरीके से पेश किया जा सकता है जो उनकी वास्तविक समस्याओं को छुपा सकता है। अध्याय का संदेश। अध्याय डेविड शैलर की मानसिकता का मुख्य संदेश यह है कि मानसिक स्वास्थ्य और पागलपन की स्थिति कितनी जटिल हो सकती है। शैलर की कहानी हमें यह सोचने पर मजबूर करती है कि क्या हम सही मायनों में किसी के मानसिक स्थिति को समझ सकते हैं या क्या हम केवल उनके बाहरी व्यवहार और मीडिया की रिपोर्ट्स के आधार पर अपनी धारणाएं बनाते हैं। रॉनसन ने इस अध्याय के जरिए हमें यह सिखाया कि मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों को समझने और उनका सही ढंग से मूल्यांकन करने की आवश्यकता है। डेविड शैलर की कहानी हमें यह सोचने पर मजबूर करती है कि कैसे समाज और मीडिया किसी व्यक्ति की मानसिक स्थिति को प्रभावित कर सकते हैं और उस व्यक्ति को एक पागल के रूप में पेश कर सकते हैं, भले ही उसकी वास्तविक स्थिति कुछ और हो। अध्याय नौ, एमिंग अ बिट हाई। अध्याय एमिंग अ बिट हाई में Jon Ronson ने psychopathy और उसके प्रभाव को एक नए परिप्रेक्ष्य से देखा है, जिसमें एक व्यक्ति के द्वारा खुद को उच्च लक्ष्यों तक पहुंचाने की कोशिश की जाती है, चाहे उसके लिए उसे कितनी भी अनैतिक या असामान्य तरीकों का सहारा लेना पड़े। यह अध्याय हमें यह समझने में मदद करता है कि कैसे कुछ लोग अपने उद्देश्यों को हासिल करने के लिए अत्यधिक महत्वाकांक्षा और अनूठी रणनीतियों का उपयोग करते हैं और ये प्रयास कितने दूरगामी परिणाम ला सकते हैं। उच्च लक्ष्यों की ओर बढ़ना। अध्याय की शुरुआत एक ऐसे व्यक्ति की कहानी से होती है जिसने खुद को एक बड़े सपने को पूरा करने के लिए तैयार किया। यह व्यक्ति, जो पहले से ही एक सफल करियर की ओर बढ़ रहा था, ने अपने लक्ष्यों को ऊंचाई पर ले जाने का फैसला किया। उसकी महत्वाकांक्षा उसे नए क्षेत्रों में धकेल रही थी और उसने अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कुछ असामान्य कदम उठाए। पागलपन और महत्वाकांक्षा। रॉनसन ने बताया कि इस व्यक्ति की महत्वाकांक्षा ने उसे कितनी ऊंचाइयों तक पहुंचाया, लेकिन इस रास्ते पर उसने कितने पागलपन के संकेत भी दिखाए। उसकी महत्वाकांक्षा इतनी अधिक थी कि वह अपनी आदतों और विचारों में चरम सीमाएं पार कर गया। उसने अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए अपने नैतिक मूल्यों को छोड़ दिया और दूसरों को अपने लक्ष्यों के लिए बलिदान बना दिया। प्रभाव और परिणाम। रॉनसन ने इस व्यक्ति के कार्यों के सामाजिक और व्यक्तिगत प्रभावों का विश्लेषण किया। उन्होंने दिखाया कि इस व्यक्ति की अनूठी रणनीतियों और पागलपन ने उसे एक अद्वितीय स्थिति में पहुंचाया, लेकिन इसके साथ ही इसके परिणाम भी गंभीर थे। उसकी ऊंचाइयों की ओर बढ़ने की कोशिश ने उसके व्यक्तिगत जीवन को प्रभावित किया और उसकी मानसिक स्थिति को भी चुनौती दी। सामाजिक स्वीकार्यता और नैतिकता। रॉनसन ने यह भी चर्चा की कि कैसे समाज में ऐसे व्यक्तियों को स्वीकार किया जाता है जो अपने लक्ष्यों को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। समाज कभी-कभी उन लोगों को प्रशंसा और समर्थन देता है जो अपने लक्ष्यों को हासिल करने में असामान्य तरीकों का उपयोग करते हैं, भले ही ये तरीके नैतिक या वैध न हों। अध्याय का संदेश। एमिंग अ बिट हाई। अध्याय का मुख्य संदेश ये है कि महत्वाकांक्षा और पागलपन कभी-कभी एक दूसरे के साथ मिल सकते हैं और यह लोगों को ऊंचाइयों तक पहुंचाने का एक तरीका हो सकता है, लेकिन साथ ही यह भी जरूरी है कि हम यह समझें कि इस मार्ग पर चलने के परिणाम क्या हो सकते हैं और इसका सामाजिक और व्यक्तिगत प्रभाव कितना गहरा हो सकता है। रॉनसन ने इस अध्याय के माध्यम से हमें यह सिखाया कि किसी व्यक्ति की महत्वाकांक्षा और उनकी रणनीतियों को समझना आवश्यक है और यह कि कभी-कभी ऊंचाई की ओर बढ़ने की कोशिश में वे नैतिकता और समाज के नियमों को पार कर सकते हैं। यह अध्याय हमें यह सोचने पर मजबूर करता है कि क्या हम ऊंचाइयों को प्राप्त करने के लिए किसी भी हद तक जाने की कोशिश करेंगे और इसके परिणामों को समझने की आवश्यकता होगी। अध्याय 10, रिबेका राइली की बचाव्य मृत्यु।
अध्याय रिबेका राइली की बचाव्य मृत्यु। Jon Ronson की किताब का एक संवेदनशील और गहन अध्याय है, जिसमें एक युवा लड़की की दर्दनाक और अनावश्यक मौत की कहानी पेश की गई है। यह अध्याय हमें यह दिखाता है कि कैसे एक व्यक्ति की मानसिक स्थिति और असामान्य परिस्थितियां कभी-कभी घातक परिणाम ला सकती हैं और समाज में इसके प्रभाव को समझने की आवश्यकता होती है। रिबेका राइली का मामला। अध्याय की शुरुआत एक युवा लड़की रिबेका राइली की कहानी से होती है, जो महज चार साल की थी जब उसकी मौत हुई। रिबेका को मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज के लिए विभिन्न दवाएं दी गई थीं, लेकिन उसकी स्थिति लगातार बिगड़ती गई। यह मामला मीडिया में बहुत चर्चित हुआ क्योंकि रिबेका की मौत के पीछे कई विवादास्पद कारण थे, जिनमें उसके उपचार की प्रक्रिया और दवाओं का प्रभाव शामिल था। दवाओं का प्रभाव। रॉनसन ने बताया कि रिबेका को ऐसी दवाएं दी गईं जिनका दुष्प्रभाव उसकी स्वास्थ्य स्थिति को और खराब कर रहा था। इन दवाओं के उपयोग और उनकी संभावित विषाक्तता ने रिबेका की स्थिति को और जटिल बना दिया। डॉक्टरों ने उसकी समस्या को ठीक से समझे बिना दवाओं का प्रबंधन किया, जिससे उसकी हालत और भी बिगड़ गई। परिवार और डॉक्टरों की जिम्मेदारी। अध्याय में रॉनसन ने यह भी चर्चा की कि रिबेका के परिवार और डॉक्टरों ने उसकी स्वास्थ्य समस्याओं को सही तरीके से नहीं समझा। डॉक्टरों ने उसकी स्थिति की सही पहचान नहीं की और दवाओं का सही प्रबंधन नहीं किया। इसने यह सवाल खड़ा किया कि क्या चिकित्सा पेशेवर और परिवार के सदस्य अपनी जिम्मेदारियों को पूरी तरह से निभा रहे हैं या क्या कुछ बातें अनदेखी की जा रही हैं। सामाजिक और चिकित्सा प्रणाली की विफलता। रॉनसन ने यह भी दिखाया कि यह मामला चिकित्सा और सामाजिक प्रणाली की विफलता को उजागर करता है। रिबेका की मौत एक महत्वपूर्ण प्रश्न खड़ा करती है कि क्या हम बच्चों और उनके मानसिक स्वास्थ्य के मामले में सही तरीके से पेश आ रहे हैं। यह कहानी यह दिखाती है कि कैसे चिकित्सा और सामाजिक प्रणालियां कभी-कभी अपने कर्तव्यों को पूरा करने में असफल हो जाती हैं और इसका असर जीवन और मौत के बीच की सीमा पर पड़ सकता है। अध्याय का संदेश। The avoidable death of Rebecca Riley का मुख्य संदेश यह है कि हमें मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं और चिकित्सा उपचार की गंभीरता को समझना और उसका सही तरीके से प्रबंधन करना आवश्यक है। रॉनसन ने इस अध्याय के माध्यम से हमें यह सोचने पर मजबूर किया कि हम बच्चों और अन्य लोगों की स्वास्थ्य समस्याओं को ठीक से समझें और उनकी देखभाल में कोई कमी न होने दें। अध्याय ने यह भी दिखाया कि चिकित्सा पेशेवरों, परिवारों और समाज की जिम्मेदारी होती है कि वे स्वास्थ्य समस्याओं की पहचान सही तरीके से करें और उनका उचित इलाज करें। रिबेका की दर्दनाक मौत इस बात की एक कठोर याद दिलाती है कि चिकित्सा और सामाजिक प्रणालियों में सुधार की आवश्यकता है ताकि किसी और को ऐसी त्रासदी का सामना न करना पड़े। अध्याय ग्यारह, गुड लक। अध्याय गुड लक Jon Ronson की किताब का अंतिम और संपूर्णता की ओर ले जाने वाला अध्याय है, जो psychopathy और इसके समाज पर प्रभाव की व्यापक समझ को समेटता है। इस अध्याय में रॉनसन हमें यह समझाने की कोशिश करते हैं कि कैसे एक व्यक्ति की किस्मत और उनके पास मौजूद अवसर psychopathy के लक्षणों को कैसे प्रभावित कर सकते हैं। अध्याय की शुरुआत। अध्याय की शुरुआत एक ऐसे व्यक्ति की कहानी से होती है जिसे जीवन में काफी सफलता मिली है, लेकिन उसकी सफलता की राह में उसकी मानसिक स्थिति और उसके साइकोपैथिक लक्षणों का भी बड़ा योगदान है। इस व्यक्ति ने अपने जीवन की कठिनाइयों को पार करते हुए ऊंचाइयों तक पहुंचने में सफलता पाई और यह समझने की कोशिश की कि क्या इसके पीछे कुछ विशेष मानसिक गुण थे, किस्मत और अवसर। रॉनसन ने इस अध्याय में यह दिखाया कि कैसे psychopathy और गुड लक एक साथ मिल सकते हैं। उन्होंने बताया कि कभी-कभी एक व्यक्ति की सफलता और ऊंचाइयों तक पहुंचने की संभावना उसके मानसिक गुणों और किस्मत के संगम पर निर्भर कर सकती है। ऐसे लोग जो अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए खुद को औरों से अलग तरीके से प्रस्तुत करते हैं, वे कभी-कभी उन अवसरों को प्राप्त कर सकते हैं जो दूसरों के लिए उपलब्ध नहीं होते। संभावना और कठिनाइयां। रॉनसन ने यह भी बताया कि कैसे psychopathy के कुछ लक्षण जैसे कि उच्च आत्म संयम, निर्णय लेने की क्षमता और जोखिम उठाने की प्रवृत्ति लोगों को ऊंचाइयों तक पहुंचने में मदद कर सकते हैं। हालांकि इसके साथ ही यह भी देखा गया कि ये लक्षण कभी-कभी कठिनाइयों और चुनौतियों को भी जन्म देते हैं। जो लोग इन लक्षणों को अपनाते हैं उन्हें सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचने में मदद मिल सकती है, लेकिन वे कभी-कभी सामाजिक और व्यक्तिगत संबंधों में भी कठिनाइयों का सामना कर सकते हैं। सामाजिक और व्यक्तिगत प्रभाव। अध्याय में रॉनसन ने यह भी समझाया कि psychopathy और सफलता का यह मिश्रण समाज पर भी प्रभाव डाल सकता है। उन लोगों के लिए जिनके पास उच्च साइकोपैथिक लक्षण होते हैं, वे समाज के नियमों और मानदंडों से अलग हो सकते हैं। उन्होंने यह भी दिखाया कि कैसे इन व्यक्तियों के पास सफल होने की अधिक संभावनाएं हो सकती हैं, लेकिन इसके साथ ही समाज और उनके व्यक्तिगत जीवन में भी असामान्य परिस्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। अध्याय का निष्कर्ष। गुड लक। अध्याय का निष्कर्ष यह है कि psychopathy और किस्मत कभी-कभी एक दूसरे से जुड़ी होती हैं और एक व्यक्ति की सफलता की संभावना इन दोनों के मिलन पर निर्भर कर सकती है। रॉनसन ने यह स्पष्ट किया कि psychopathy के लक्षणों के साथ किस्मत और अवसरों का सही उपयोग करने से एक व्यक्ति को सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचने में मदद मिल सकती है, लेकिन इसके साथ ही यह भी जरूरी है कि हम इन लक्षणों और उनके प्रभावों को सही तरीके से समझें। इस अध्याय ने हमें यह सिखाया कि कैसे व्यक्ति की मानसिक स्थिति और किस्मत मिलकर उसकी सफलता और जीवन की दिशा को प्रभावित कर सकती हैं। रॉनसन ने यह दिखाया कि कभी-कभी किस्मत और मानसिक गुणों का संयोजन ही किसी व्यक्ति को समाज में एक विशिष्ट स्थान दिला सकता है। यह अध्याय हमें यह सोचने पर मजबूर करता है कि क्या हम अपनी मानसिक स्थिति और उपलब्ध अवसरों का सही तरीके से उपयोग कर रहे हैं और इसके प्रभावों को सही से समझ रहे हैं।